यच्छ को नजर आएगे जब पहिणाम आएगे फ्रस्टु इंडिय आप तक पहुंचाएगा लेकिन आज बड़ा दिन है बड़ा पर्व है वो आप तक तस्विरे पहुंचाने कली है खबर पहुचाने के लिए हमारे सयोगी 40 जगे से मौजूद है जो आप तक तस्वीर दिखाएंगे लेकिन इस वक्त बड़ी खबर आ रही है निर्वाचन विभाग ने आपर आकड़े जारी कर दी जिसका इंतजार था प्रदेश पे पहले एक घंटे में वोटिंग का निर्वाचन विभाग ने जारी के ये आकड़े और ये आकड़ा है 6.09 परसेंट का यान ये पहले गंटे के आकड़े हैं अलाकि 9 बजे जारी होना ता साड़े 9 बज चुके हैं बड़ी और एम कमर्स आपको रूबरू करा रहे हर गंटे जिस तरह से भी यहाँ पर प्र कर दो चुके हैं जो जारी हो चुके हैं और पहले गंटे का ये प्रदेश्त है निर्वाचन विभाग ने ये आकड़े जारी कर दिये तो बड़ी और आएम खबर साहब को रूबर उकरा रहे हैं 6.09 परसेंट शुरुवात जिस तरह से हुई है वे दर्शार ही है कि आगे क्योंकि ठंका वक्त है कई ऐसे लोगे जो सुमा नहीं निकल पाए हैं कई जगे एवियम में खराबी नजर आए वीवी पैट मशिन कहीं पर काम नहीं कर रही है वो भी हमने देखा लेकिन अब जब एक बार रफ्तार पकड़ेगा ये मतलान प्रतिशाट तो कितनी आगे जाता है इस पर सब की नजरे रहेंगी क्या पिछली बार कर रिकॉर्ट राजस्तान की जंता तोड़ पाएगी उस पर सब की नजरे इतिहास दर्च करेगा वो हम आपको दिखाएंगे लेकिन इस वक्त यह बड़ी और रहम ख़बर है जिससे आपको हम रूबरू करा रहे हैं यहाँ पर पहला एक घंटे का आकला सामने आ चुका है यह परसेंट है 6.11, 6.1 एक प्रतिशत या आगता है निर्वाचन वोटिंग यहाँ पर दर्च कराएंगे हैं लेकिन पौने पांच करोन मतिदा आता है अपने मत का प्रयोगाज करेंगे और क्या कुछ नजर आएगा कितना प्रतिशत जाता है शाम पांच बजे तक वोटिंग होने के बाद और शाम 6 बजे जब फाइनल आकरा आता है उस प लोग खड़े हुएं अपने मत का इस्तमाल करने के लिए कितने लोग हैं जो यहाँ पर लगतार कातारों में खड़े हुएं महिलाओ की तादाद क्या है यूवा कितना बर्चर कर भाग ले रहे हैं तमाम एहम जानकारिया सबसे पहले आप तक फर्स्ट इंडिया पहुंच जैपूर ग्रामीड से दस्विधानसवाज शेत्र इसके अंतरगात आते अपने परिवार के साथ वो पहुंचे वोटकास करने के लिए अनन्द कुमार मुक्त निर्वाच वना दिखारी सब अतनीक पहुंचे थे अपना वोटकास